कहते हैं कि दुनिया में सबसे बड़ा कोई दान है तो वो या तो जलदान है या पर रक्तदान नमस्कार मैं भूमेगवर आप देख रहे हैं देश रोजाना आज 14 जून को हम मना रहे हैं विश्व रक्तदाता दिवस और इस महतपूर्ण अवसर पर हम रक्तदाता की महतवता इसके लाब और इसे जोड़ी हुई महतपूर्ण जानकारियों के बारे में जानेंगे विश्व रक्तदाता दिवस हर सार 14 जून को मनाए जाता है और इस दिन रक्तदान करने वालों को धन्यवाद करें और सुरक्षित रक्त और रक्त उत्पादन की आविशक्ता के बारे में जावरुकता बढ़ाने के लिए दिन समर्पित है विश्व स्वास्य संगठन याने की डबलू एचो द्वारा ये दिन 2004 में शुरू किया गया था रक्तदान जीवन बचा सकता है एक यूनिट रक्त तीन लोगों की जान बचा सकता है दुरगटना और सरजरी और कई विमारियों जैसे की थैलिसीमिया और हिमोफिलिया की इलाज में रक्त की आविशक्ता होती है रक्तदान ना केवल उन लोगों के लिए लाबदायक है जो उसे प्राप्त करते हैं बलकि रक्तदाता के लिए भी फायदे हैं रक्तदान करने से शरीर में नई रक्त कोशिकाय मनती हैं जो स्वस्थे के लिए लाबदायक होती हैं और ये हिदय रगों की जोखिम को भी कम करता है आम तोर पर देखा जाता है और ये गलस फैमी भी पाई जाती है कि रक्तदान करने से कमजोरी होती है जबकि सचाही ये है कि स्वस्थ वेक्टी के लिए रक्तदान बिल्कुल सुरक्षित है और इससे शरीर को कोई हानी नहीं होती लेकिन कुछ शर्ते अवश्य है जिनका ध्यान में रखा जाना जरूरी है रक्तदान करने के लिए कुछ शर्टे होती हैं जिने ध्यार में रखना आविशक है कि उम्र 18-65 वर्ष होनी चाहिए वजन कम से कम 50 किलोग्राम होना चाहिए कोई गंभीर बिमारी नहीं होनी चाहिए साथी बरती पढ़ती हैं कुछ सावधानिया भी रक्तदान के बाद दान के बाद 10-15 मिनट आराम करें खुब पानी पिए भारी काम और व्यायाम से बचें दोगर मिलाकर आज हमने जाना कि हम सभी को रक्तदान के रहे प्रोसाइथ होना चाहिए और दोसरों को भी प्रोसाइथ करना चाहिए और यहना किवल खुद के लिए भी बलकी समाज में एक जुटता और मानफता का प्रतीक भी है आज की विशेश कारेक्रम में इतना ही आप इस महानकारे में शामिल हुए और किसी की जिंदगी बचाएए मैं भूमे का लेतियों से विदा, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और उक्का की भावरा रखते हुए दूसरों की मदद कीजिए और आज किस दिन के उचित्ते को सार्थक कीजिए रक्तदान महादान साथी देखते रही आपका मन पसंदिदा चैनल देश रोजाना बेबाक सच धन्यवाद